नमस्कार मेरा नाम है अमिद वेलकम तो दिस चैनल जब पुलिस किसी एक्यूज को किसी ओफेंस के लिए अरेस्ट करती है तो उसके बाद पुलिस उस अपराद के होने या नय होने के संबन में अनुसंदान करती है इस अनुसंदान को करने के दौरान पुलिस की ये डूटी ह होती है कि वो कानून द्वारा एक निश्चित समय सीमा के अंदर जो कानून द्वारा तै की गई है उसमें उस अनुसंधान को पूरा करे और कोट के सामने चार्शिट यह अपना फाइनल रिजल्ट पेश करे अगर पुलिस कानून द्वारा तैग की गई इस निश्चिस समय सीमा में अनुसंधान पूरा नहीं कर पाती है तो ऐसी स्तिती में एक्यूस को ये अधिकार मिल जाता है कि उसे बेल पर छोड़ दिया जाए फिर इस पास से कोई फरक नहीं पड़ता कि उसने क्या अपराद किया है उस पर क्या allegation है तो आज के इस topic में हम बात करेंगे कि ये समय सीमा कितनी होती है और इस संबंद में बेल प्राप करने से related क्या कानून है तो वीडियो के अंतक बने रहिएगा and please don't forget to subscribe the channel investigation पूरा करने के लिए क्या समय सीमा है इस संबंद में कानून ये है कि अगर अपराद ऐसा है जिसके लिए म्रत्युदंड की सजा दी जाती है यानि death penalty है या ऐसा अपराद किया गया है जिसके लिए आजिवन कारावस की सजा का प्रावधान है या अपराद ऐसा है जिसके लिए 10 वर्ष से कम की सजा नहीं दी जा सकती तो इन सबी स्थितियों में 90 दिन में पुलिस को अनुसंदान पूरा करना होता है अन्या अपरात के संबन में पुलिस साथ दिन में अनुसंदान पूरा करना होता है 90 और 60 days की calculation की कैसे जाती है ये time तब start होता हैजब accused को arrest कर लिया जाता है जब police accused को arrest करने के बाद magistrate के सामने पेश करती है और magistrate द्वारा previous द्वाराव पर यानि पुलिस रिमांड पर भेज दिया जाता है तो जिस दिन magistrate ने उक्न पुलिस रिमांड पर भेज़ा है उस दिन को calculate नहीं किया जाता है और जिस दिन पुलिस चार्शीट फाइल करती है उस दिन को इस काउंटिंग में कैलकुलेट किया जाता है इस चीज को हम एक एक्जामपल से समझते हैं Mr. A. ने मर्डर किया और पुलिस ने उसे अरेस कर लिया मर्डर के लिए जो सजा है वो या तो आजिवन कारावास है या मृत्यु दंड है तो ऐसी इस्तिती में पुलिस को 90 डेज में इन्वेस्टिकिशन पूरा करना होगा पुलिस ने एक्जिस को 17 दिसंबर 2021 को गिरफतार किया और मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया मैजिस्ट्रेट ने उस एक्जिस को पुलिस रिमान के लिए भेज दिया तो 90 डेज की कैलकुलिक्शन करने के लिए 17 बारा 2021 का जो दिन है उसे एक्स्क्लूड कर दिया जाएगा अब 90 डेज का पूरी होंगे 18 डिसंबर 2021 से इसे कैलकुलेट किया जाएगा 18 डिसंबर 2021 से 31 डिसंबर 2021 तक 14 डेज होते हैं उसके बाद जैनवरी 2022 के 31 डेज फिर फेरवरी 2022 के 28 डेज उसके बाद मार्च के 17 डेज एड करके 17 मार्च 2022 को उस एक्जिस को 90 डेज कस्टडी में हो जाएगे meaning thereby अगर पुलिस 17 मार्च 2022 तक चार्शिट फाइल कर देती है तो ऐसी परिस्तिती में एक्जिस को बेल का राइट एक्रिव नहीं होगा लेकिन अगर पुलिस 17 मार्च 2022 तक कोर्ट में चार्शिट फाइल नहीं करती है तो 18 मार्च 2022 की सुबह से एक्यूस को बेल का राइट प्राप्थ हो जाएगा और इस बारे में ये नहीं देखा जाएगा कि उसने क्या अपराथ किया है क्या उस पर आरोप है सिर्फ उसे बेल देनी ही पड़ेगी वैसे तो सभी ओफेंस के लिए चार्शिट फाइल करने की टाइम लिमिट 60 देज और 90 देज है लेकिन कुछ ऐसे स्पेशल एक्ट भी हैं जिसमें इस टाइम को बढ़ा दिया गया है इसी तरह का एक एक एक्ट है एंडी पेस एक्ट जो की ड्रग से रिलेटेड ओफेंस में इंप्लिमेंट किया जाता है इस एक्ट में कुछ ओफेंस ऐसे बनाए गए हैं जिन के लिए चार्शिट पेश करने की टाइम लिमिट 180 देज है और learned magistrate से request करके या application file करके इस time को एक साल तक extend भी करवाया जा सकता है ऐसे कुछ ही acts हैं जिसमें इस तरह time limit को extension का provision है अगर मुल्जिम ने कई सारे अपराद की हैं और उन में से कुछ अपराद ऐसे हैं जिन में 5 साल की सजा है कुछ अपराद ऐसे हैं जिनके लिए आजिवन कारावास की सजा है तो ऐसी स्तिती में जो maximum punishment होगा उसी के according days की calculation की जाएगी हमने जो example लिया था उसमें 90 days 17 March 2022 को पूरे हो रहे थे अगर पुलिस ने Mr. A के खिलाव 17 March 2022 को चार्शिट फाइल नहीं की तो क्या 18 March 2022 को कोर्ट उसे अपने आप बेल देदेगा ऐसा बिलकुल भी नहीं है कोर्ट से बेल लेने के लिए बेल application फाइल करनी होती है और उसमें ये specific mention करना होता है कि तय लिमिट निकल चुकी है और अब accuse, bail bond या shortage जो भी कोर्ट impose करना चाहे वो पेश करने के लिए तयार है तब ही उसे बेल दी जा सकती है अगर accuse ने बेल application फाइल नहीं की और उधर पुलिस ने next day भी अगर चार्शिट फाइल कर दी तो ऐसी इस्तिती में Mr. A का bail का right siege हो जाएगा फिर उसे इस provision के धैद bail नहीं दी जा सकती है अगर कोर्ट में bail application फाइल कर दी गई हो और उसके बाद पुलिस चार्शिट कोर्ट में लेकर आती है और चार्शिट फाइल करती है तो ऐसी परिस्तिती में भी accused को bail दी जाएगी तब इस पास से कोई फरक नहीं पड़ेगा कि उसकी bail pending है या उसे bail दे दी गई है तो अगर ऐसी situation आ जाए तो कोर्ट खुलने से पहले ही कोर्ट में पहुँच जाना चाहिए और सुबह जैसे ही कोट ओपनो bail फाइल कर देनी चाहिए इस तरह की bail को default bail या compulsive bail कहा जाता है ये CRPC के section 167 sub clause 2 में इसके बारे में प्रावधान किया गया अभी हाली में एलगार परिशत के case में honorable Bombay high court द्वारा इसी provision के तहत accused को bail दी गई थी जिसे honorable Supreme Court ने भी affirm किया था तो default bail के इस topic को यही conclude करते हैं जल्द ही मैं आपसे मिलूँगा एक और नए interesting legal topic के साथ अगर आपको आज का ये video पसंद आया हो तो इससे like करें, share करें और चैनल को subscribe करना ना भूले यतो धर्मस्ततो जये है